Hello friends, I am Anil Aitan, class ninth NCERT mathematics के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप समझेंगे exercise 7.3 के क्वेश्चन नंबर फोर एंड फाइव को। फ्रेंड्स, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। क्वेश्चन नंबर फोर, बी ई और सी एफ एक त्रिभुज ए बी सी के दो बराबर शीर्षलंब हैं। आर एच एस सर्वांग समता नियम का प्रयोग करके सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो दिया है त्रिभुज ए बी सी में बी ई और सी एफ दो बराबर शीर्षलंब है। ये एक ए बी सी त्रिभुज दी है जिसमें बी ई और सी एफ बराबर शीर्षलंब है, यानी ये दोनों कोण नब्बे डिग्री के हैं और बी ई बराबर है सी एफ, ये दिया हुआ है। सिद्ध करना है त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये हमने सिद्ध करना है। तो प्रमाण, त्रिभुज बी ई सी, त्रिभुज बी ई सी और त्रिभुज सी एफ बी में, सी एफ बी में कोण बी ई सी बराबर है कोण सी एफ बी के। बी ई सी ये कोण है सी एफ बी के इस कोण के बराबर है, क्योंकि ये दोनों कोण क्या हैं, नब्बे डिग्री के हैं। नब्बे डिग्री क्यों है? क्योंकि बी ई लंब है ए सी पर और सी एफ लंब है ए बी पर। प्रत्येक नब्बे डिग्री है, प्रत्येक नब्बे डिग्री। और बी सी बराबर है सी बी, ये जो बी सी है वो सी बी के बराबर है, क्यों? क्योंकि ये उभयनिष्ठ है, ये भुजा कॉमन है, इसमें दोनों त्रिभुजों का ये कर्ण है, हाइपोटेनियस है। और बी ई बराबर है सी एफ के, ये क्या है, दिया है, दिया है। तो इस प्रकार त्रिभुज बी ई सी सर्वांगसम है त्रिभुज सी एफ बी के। त्रिभुज बी ई सी सर्वांगसम है त्रिभुज सी एफ बी के, कौन से नियम से? राइट हाइपोटेनियस साइड नियम से, यानी समकोण कर्ण भुजा नियम से दोनों त्रिभुजें क्या है? सर्वांगसम है। तो इस प्रकार कोण बी बराबर है कोण सी के बाय सी पी सी टी। सर्वांगसम त्रिभुजों में संगत भाग समान होते हैं। ये हम एक नंबर ले लेते हैं। कोण बी बराबर किसके हो गया? कोण सी के, ये हमने सिद्ध किया। त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर है कोण सी के, एक से एंगल बी बराबर है सी के। तो समा एक त्रिभुज में समान कोणों की सम्मुख भुजाएं क्या होती है? समान होती हैं। तो इस प्रकार समान कोणों की सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं? समान। तो कोण बी के सामने वाली भुजा कौन सी है? ए सी बराबर है कोण सी, कोण सी के सम्मुख भुजा कौन सी? ए बी, ये दोनों बराबर हैं। तो क्या लिखें? समान कोणों के सम्मुख भुजाएं, समान कोणों की सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं? बराबर होती हैं। इस प्रकार त्रिभुज ए बी सी में भुजा ए सी बराबर है ए बी के, अतः त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। यही हमने सिद्ध करना था कि त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये हमने सिद्ध किया। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है आपने इसका स्क्रीनशॉट। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव को हल करते हैं। Question number five, question number five में दिया हुआ है ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर है ए सी, ए पी लंब है बी सी, खींच कर दर्शाइए कि कोण बी बराबर है सी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया हुआ है समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी जिसमें एक ये त्रिभुज है ए बी सी जो समद्विबाहु है जिसमें ए बी बराबर है ए सी और ए पी जो लंब है बी सी पर, तो इस प्रकार ये कितने डिग्री का हो गया? नब्बे डिग्री का कोण हो गया और ये भी नब्बे डिग्री का कोण हो गया। सिद्ध करना है कि एंगल बी बराबर है एंगल सी के, ये हमने सिद्ध करना है। प्रमाण, तो हम दो त्रिभुज ले लेते हैं। हमने ये कोण बी और सी सिद्ध करना है तो हम त्रिभुज ए पी बी और ए पी सी ले लेते हैं। त्रिभुज ए पी बी और त्रिभुज ए पी सी में, तो इसमें एंगल ए पी बी बराबर है एंगल ए पी सी के। ए पी बी बराबर है एंगल ए पी बी के। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ए पी लंब है बी सी पर, तो इस प्रकार प्रत्येक 90 डिग्री के हैं, ये प्रत्येक 90 डिग्री। और ए बी बराबर है ए सी, ए बी बराबर है ए सी, ये क्या है, दिया है, क्योंकि त्रिभुज ए बी सी जो है एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर है ए सी दिया है। और ए पी उभयनिष्ठ है दोनों में, ए पी बराबर है ए पी, ये क्या है, उभयनिष्ठ, यानी ये भुजा कॉमन है। तो इस प्रकार त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम है त्रिभुज ए पी सी के। कौन से नियम से? राइट हाइपोटेनियस साइड, यानी समकोण कर्ण भुजा नियम से ये दोनों त्रिभुजें क्या होगी, सर्वांगसम। तो सर्वांगसम त्रिभुजों में संगत भाग क्या होते हैं, समान होते हैं। तो इस प्रकार एंगल बी बराबर हो गया एंगल सी के। तो इस प्रकार एंगल बी बराबर है एंगल सी के बाय सी पी सी टी। यही हमने सिद्ध करना था कि एंगल बी बराबर है एंगल सी के, तो ये हमने सिद्ध किया। अब आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। उम्मीद है इस वीडियो में समझाए गए क्वेश्चन नंबर 4 और 5 आपको समझ में आए हैं। समझ में आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।